जय मसीह की। अच्छा सुबह का समय के लिए मैं प्रभु को धन्यवाद देना चाहता हूँ। कल हम परमेश्वर का वचन से प्रकाशित वाक्य तीसरा अध्याय से सुना था। फिलाडेल्फिया कलीसिया को प्रभु ने कहा, देख मैं तेरे आगे एक द्वार खोल रहा हूँ, वो कोई भी बंद नहीं कर पाएगा। उस आयत का आगे का भाग हम और हम पढ़ेगा तो उधर ऐसे लिखा है, मैं तुझे प्रेम करता हूँ। और परमेश्वर ने कहा, रे सिर्फ होठों से मैं तुझे प्रेम करता हूँ करके बोला नहीं, और उस बात को प्रभु दिखाना चाहते हैं, प्रभु उसका प्यार को दिखाना चाहते हैं। इसके लिए प्रभु ऐसे कह के दिया है, शैतान का सभा से मैं लोगों को अभी तेरे पास लाएगा और तेरे आगे वो घुटना टेकने वाला है। परमेश्वर अगर प्रेम रखते तो वो स्थापित करने वाला है, वो सही में प्यार करते। परमेश्वर का वचन में यशायाह का पुस्तक 43 उसका आयत 4 में भी यही बात हम देख सकते हैं। उधर लिखा है, मेरी दृष्टि में तुम अनमोल और प्रतिष्ठित है और मैं तुझे प्यार करता हूँ। और सिर्फ होठों से बोला नहीं, प्रभु ने कहा मैं तेरे बदले में दूसरों को देगा और तुझे बचा लेगा। परमेश्वर इतना प्यार हमें करता है, इतना हम प्रभु का दृष्टि में अनमोल है ताकि वो हमें बचाएगा और अपना जगह में दूसरों को देने वाला परमेश्वर। इतना प्रभु हमें क्यों प्यार करते, इतना हम प्रभु का नज़रों में क्यों अनमोल बन गया। फिलाडेल्फिया कलीसिया को देखो, फिलाडेल्फिया कलीसिया के बारे में लिखा है प्रभु का वचन का पालना किया। इसलिए ये जो यशायाह 43 में लिखा हुआ इसराइल, इसराइल को प्रभु इतना क्यों प्रेम किया, क्यों उनको अनमोल माना? क्योंकि इसराइल ना तो अब्राहम, इसहाक, याकूब, ये लोग सब परमेश्वर का आवाज़ सुन के उसका आज्ञाओं को पालना किया। प्रभु उसका आज्ञाओं को पालना करने वाला लोगों को, उसका वचन का पालना करने वाले लोगों को बहुत प्यार करते। अगर आप प्रभु को प्यार करने वाला व्यक्ति है तो प्रभु का आज्ञाओं को पालना करो, प्रभु आपको भी प्यार करेगा। कभी भी कहना नहीं है मेरा कोई वैल्यू नहीं है, लोग मुझे कोई ऐसे वैल्यू देता नहीं है, मैं कुछ नहीं है, वैसे मत कहो। प्रभु आपके ऊपर बहुत बड़ा एक भाव, एक मायना रखा है। आप प्रभु का आंखों में अनमोल है। दूसरा दुनिया में कोई भी आपको कोई सम्मान इज्जत नहीं दिया तो भी, आपको ऐसे कोई वैल्यू नहीं दिया तो भी, प्रभु का आंखों में आप अनमोल है, प्रतिष्ठित है। प्रभु आपको बहुत प्यार करते हैं। इस वचन से प्रभु आपको आशीषित करेगा। God bless you. Have a wonderful day.